Ishan Kishan काफ़ी टाइम से टीम इंडिया से बाहर चल रहे हैं। सारे यंगस्टर्स को मौका मिल रहा है टीम में, लेकिन Ishan Kishan को मौका नहीं दिया जा रहा है। लेकिन अब Ishan Kishan के फैंस के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी आई है। दरअसल Ishan Kishan घरेलू क्रिकेट में वापसी करने के लिए तैयार हैं। उन्हें झारखंड राज्य क्रिकेट एसोसिएशन ने 25 प्री सीजन संभावित खिलाड़ियों की सूची में शामिल किया है। क्रिकबज की रिपोर्ट के मुताबिक Ishan Kishan आने वाले घरेलू सीजन के लिए झारखंड राज्य की तरफ से खेलने के लिए सहमत हो गए हैं। उन्हें कप्तानी भी मिल सकती है। ईशान ने अपनी उपलब्धता के बारे में झारखंड क्रिकेट एसोसिएशन को बता दिया है। वो अंडर 19 में भारतीय टीम की कप्तानी कर चुके हैं। रिपोर्ट में आगे बताया गया है कि ईशान को उनके करीबियों ने समझाया है और सेलेक्टर्स ने उनसे बात की है। उन्हें घरेलू क्रिकेट में खेलने की सलाह भी दी है। आपको बता दें कि Ishan Kishan ने भारतीय टीम के लिए अपना आखिरी मैच साल 2023 में खेला था। उसके बाद से ही वो टीम इंडिया से बाहर चल रहे हैं। उन्हें बार-बार घरेलू क्रिकेट में आपको बता दें कि Ishan Kishan ने भारतीय टीम के लिए अपना आखिरी मैच साल 2023 में खेला था। उसके बाद से ही वो टीम इंडिया से बाहर चल रहे हैं। उन्हें बार-बार घरेलू क्रिकेट में खेलने को कहा गया, लेकिन वो इससे इनकार करते रहे। उन्होंने domestic cricket में खेलने की बजाय सीधे आईपीएल में खेलना चुना। वो BCCI के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में भी शामिल नहीं हैं। शायद ईशान अब मूड बदल चुके हैं। Ishan Kishan ने साउथ अफ्रीका टूर से अपना नाम वापस ले लिया था। तब उन्होंने BCCI से ब्रेक मांगा था। इसके बाद कोच राहुल द्रविड़ ने कहा था कि उन्हें वापसी के लिए domestic cricket खेलना ही होगा। तब रणजी ट्रॉफी हो रही थी, लेकिन वो झारखंड की टीम की तरफ से खेलने के लिए तैयार नहीं हुए, बल्कि बड़ौदा में वो हार्दिक पांड्या संग एक क्रिकेट एकेडमी में ट्रेनिंग करते दिखे। आपको बता दें कि कुछ महीने पहले BCCI और Ishan Kishan के बीच में जंग चल रही थी। BCCI बोल रही थी Ishan Kishan से कि अगर आपको वापसी करनी है तो भाई आपको domestic cricket खेलना होगा। अगर आप इंटरनेशनल ड्यूटी में सर्व नहीं कर रहे हैं तो कोई भी खिलाड़ी हो उसे domestic cricket खेलना होगा, ताकि आपकी जो क्रिकेट खेलने की रिदम है वो बिगड़े नहीं। लेकिन Ishan Kishan अपनी जिद पर ही अड़े थे। वो बोल रहे थे कि मैं domestic cricket नहीं खेलूंगा, क्योंकि अगर इंटरनेशनल क्रिकेट में वापसी करनी है तो domestic cricket खेलना ज़रूरी नहीं है। उनका कहना था कि domestic cricket में और इंटरनेशनल क्रिकेट में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। Ishan Kishan की इस मुद्दे पे कुछ दिन पहले स्टेटमेंट भी आई थी, जिसमें उन्होंने बताया कि उन्होंने साउथ अफ्रीका दौरे से ब्रेक इसलिए मांगा था क्योंकि अगर आप साल 2023 में देखें तो लगभग हर भारतीय टीम के स्क्वाड में वो हिस्सा थे, लेकिन उनको प्लेइंग इलेवन में जगह नहीं मिल रही थी। ऐसा बिल्कुल भी नहीं था कि Ishan Kishan परफॉर्म नहीं कर रहे थे, रन्स वो बना रहे थे, चाहे उनसे ओपनिंग करवाई जा रही थी, चाहे उन्हें नंबर चार पे खिलाया जा रहा था या फिर डाउन द ऑर्डर यानी नंबर छः नंबर सात पे खिलाया जा रहा था, वो बल्लेबाजी कर रहे थे, रन्स भी स्कोर कर रहे थे, लेकिन किसी न किसी वजह से या यूँ कहें कि किसी न किसी प्लेयर की अवेलेबिलिटी की वजह से Ishan Kishan का पत्ता टीम इंडिया से कट जा रहा था। और Ishan Kishan ने इस बात पे चुप्पी तोड़ते हुए बोला था कि मैं हर स्क्वाड का हिस्सा था और लेकिन प्लेइंग इलेवन में जगह नहीं बना पा रहा था, और अगर आप स्क्वाड का हिस्सा होते हैं तो आपको वो सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं, यानी आपको ट्रैवलिंग भी करनी पड़ती है, उसके बाद से आपको ट्रेनिंग भी करनी पड़ती है, लेकिन फिर भी आपको प्लेइंग इलेवन में मौका नहीं मिल पाता है। इससे एक टायर्डनेस हो जाती है, थकान हो जाती है और mental health पे आपके बहुत ज़्यादा असर पड़ता है, जो कि मेरे mental health पे बहुत ज़्यादा असर पड़ रहा था। मैं मेंटली बहुत टायर्ड हो चुका था, इस वजह से BCCI से मैंने ब्रेक मांगा था। लेकिन जब मैंने वापसी करनी चाहिए तो मुझे domestic cricket खेलने के लिए कहा गया और साथ ही साथ मुझे BCCI ने अपने सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से बाहर भी कर दिया गया। इसी वजह से श्रेयस अय्यर को भी सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से बाहर किया गया था, लेकिन हालांकि उन्हें अभी श्रीलंका दौरे में मौका मिला है ODI में खेलने के लिए। पहला ODI वो खेल भी चुके हैं। अब Ishan Kishan को कब इंटरनेशनल क्रिकेट टीम में मौका मिलता है, ये चीज़ देखने वाली होगी। बाकी आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।